सड़क पर खड़ी गाय को दुर्ग के संतोशी नगर डिबरा पारानिवासी अजैर निशाद ने चाकू से ताबर तोड़ वार कर घायल कर दिया मौकी पर पहुंचे गव सेवकों और राजियू मितान के युवाओं ने गाय की जान बचाई शहर में क्राइम को लेकर लगातार घटनाएं सामने आ रही है मगर मंगलवार को एक बड़ा ही गंबिर मामला देखने को मिला बता दे की नशे के हालत में धूत आरोपी युवक दुल के संतोशी नगर डिवरा पारानिमासी अजय उर्पपू निशाद ने किसी बात को लेकर सड़क किनारे खड़ी गाय को लगातार चाकू से वार कर घायल करता रहा जिसके चलते गाय के गले के पास से खुन बहने लगा इसी दोरान गौ सेवकों और राजी मितान के युवाओं की नजर इस घटना करम पे पड़ी इसके बाद बड़ी ही फूर्ती के साथ इन युवाओं ने आरोपी अजय उर्पपू को पकड़ा और इस करूरता दवारा की गई घटना को देखते हुए नजदी की थाना कोतवाली में पकड़ कर लाया इसके बाद मामले को संग्यान मिलेते हुए कोतवाली पुलिस ने मामला दर्जकर आरोपी पपू निशाद को गिरफतार कर लिया और नया इलाय भी रक्षा में पेशकर जेली भेज दिया गय को चिकित्सा के लिए अस्पताल पहुचाया गया इस मामले में दुरुग थाना प्रभारी ने अपनी पतिक्रिया दी क्या नाम है पपू आगे अजल पठन निशाद पीता का नाम कहा रहता है दुरुग गंजपार वे पिछे अभी तु किसके घर के पास अता है किसका मामा बहता रहा था तू कि अनुए मैं मोझा मामा है क्यों मारा चाप कॉम मारा चांख को ट्रॉप यहां डुकर प्रशे और जो क्यों मारा था चाप क्यों मारा निकला तो किसे मारा तो उनिकला तो किससे मारा बता खुन क्यों निकला भी गाय का गाय का ब्लड आ रहा है किससे मारा पहले बता में रगो तार था तार उसी मारा तो ग्रेंडे सीन निउस के लिए दुरुग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट